नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवराज सिंह। कोर्ट में सुनवाई के दौरान आमतौर पर अनुशासन को लेकर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, लेकिन दिल्ली के Karkardooma कोर्ट में कुछ ऐसा हुआ जो शायद पहले कभी न हुआ हो। बीते शनिवार को कोर्ट में सुनवाई के दौरान उस समय एक फिल्मी घटना घट गई जब सुनवाई के दौरान जज ने अगली तारीख दी तो एक शख्स गुस्से में चीखते चिल्लाते हुए Film Damini का तारीख पे तारीख डायलॉग बोलने लगा। इतना ही नहीं, कुर्सियों को फेंकना और कंप्यूटर को लात मारना शुरू कर दिया। देखते ही देखते कोर्ट रूम में हंगामा मच गया। हालांकि बाद में पुलिस ने शख्स को गिरफ्तार कर लिया। दरअसल Karkardooma कोर्ट रूम नंबर छियासठ में सत्रह जुलाई को एक घटना घटी। शास्त्री नगर के राकेश नाम के शख्स के एक मामले की सुनवाई चल रही थी। सत्रह जुलाई को मामले की तारीख थी। राकेश तारीख पर आया था। सुनवाई के बाद जब जज ने अगली तारीख दी तो इससे राकेश गुस्से में आग बबूला हो गया। राकेश ने अदालत में Sunny Deol का डायलॉग तारीख पे तारीख बोलते हुए कंप्यूटर और फर्नीचर तोड़ना शुरू कर दिया और कहा कि उसे सिर्फ तारीखें मिल रही हैं, न्याय नहीं मिल रहा है। इस पर अदालत के स्टाफ ने पुलिस को सूचना दी तो राकेश को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने राकेश को गिरफ्तार कर मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि दिल्ली के शास्त्री नगर के रहने वाले राकेश का केस दो हज़ार सोलह से पेंडिंग है। इसको लेकर लगातार उसकी अदालत में आमद होती रहती है, इससे वो परेशान था। फिलहाल गिरफ्तारी के बाद राकेश को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।